एपिसोड की शुरुवात में हम देखते हैं कि मारुत की मॉम को आंट टैप न्यूज पढ़ने से लोगती हैं पर पो नहीं मानती पर तभी कैट मारुत की फ्रिंट वहां पर आ जाती है और उन्हें बातों ही बातों में वीरा की डिद का बता देती है मारुत अपने दोस्तों के साथ फैक्टरी जाता है और उन्हें बताता है कि जब भी में जैन होम जंगल के बारें बात करता हूँ तो मेरी माम गुस्सा हो जाती हैं तभी कुछ इंपलाइज मारुत का सामान वहां से बाहर ले जाती हैं और ये काम मारुत की माम की कहने पर हो रहा था तभी वह वहाँ पर आज आती हैं और कहती है कि इस company की प्रेसिडेंट मैं हूं तो जो कुछ मैं कहूंगी वही होगा मारूत कहता है कि मैं डैट का ही इंस्ट्रक्शन फॉलू कर रहा हूं कि आप डैट के विस पूरी नहीं करना चाहती वह कहती है कि तुम्हें कुछ नहीं पता और मैं कुछ तुम्हें बता भी नहीं सकती इतना कहकर वहाँ जली जाती है इधर दाव एक गुफा में होती है और याद करती है कि मेरी वज़े से कितने लोग मर चुके है वो गुस्सें में गुफा का गेट खूल कर दूप में खुद को मारने की कोषिस करती है पर तावी Senhy नै आकर उसे वहां से अठ़ा दिया था वो उसके में लगता है कि मैं खुस हूँ तभी एक टूरिष्ट वहां आकर गुफा को चेक करना स्टार्ट कर देता है से गुफा का गेट बंद करके उस आदमी को मार देती है दाव ने उसे रोकने की कोसिस की थी पर वो नहीं मानती वो कहती है कि हम वैंपायर्स ऐसा करके एक नए एक यहां से निकल कर अपनी मॉम से बिलना है इधर मारूत अपने डैट से कहता है कि अब मैं क्या करूं तभी किट उसके पास आती है और कहती है कि इतनी जल्दी गिवफ नहीं करना अगर मैं कोई हिल्प कर सकती हूं तो मुझे बता देना यहां मारूत को सोचकर मुस्कुरात रात को मारूत अपनी मॉम से कहता है कि अब मैं उस विलेज के जेन हम फ्लावर वाले प्रोजेक्ट को छोड़ रहा हूं उसकी मॉम खुश हो जाती है और कहती है तब तो अब मैं फैक्क्री बंद कर सकती हूं मारूत बताता है कि मैं आपसे होटल वाले बिजनेस वार फोक होई थी यह प्लाइनिंग मारूत की ही थी निक्ष देवा उन्हें बाहर तक ड्रॉप करने जाता है कि दो हफ्तों में तुम्हारा मिसन पूरा हो जाएगा मारूत उसे हग करके कहता है कि तुम ही मेरी सबसे अची फ्रेंड हो उन लोग के जाने के बाद मारूत अपने फ्र फ्रेंड के साथ उस विलेज की और ही जा रहा था इधर पॉंग को जब हो साता है तो वह यंग को दाव के भाग जाने का बताती है इस पर वो भी उसे मारती है उनकी बाते से ने भी सुन ली थी इधर दाव अपनी मॉम से मिलना चाहती थी और पर अपनी माश्टर के सील की हुए एरिया से बाहर नहीं जा पाती तभी से वहां अकर उसे रोकती है तो दाव भी जाने की कोई फायदा नहीं होगा तुम्हारी माम मर dessukी होंगी पर नहीं मानती उसे उसे वहंग दर और जाता हैbn से अ proposal चैनी उस पर सक ench जाता है और मैजिक मार्ग कर कर't childhood उसे हर्ट करता है, निक सीन में दाव सो रही थी, तब ही से आकर उसे बताती है कि आज फुल मून है, आज तुम्हें किसी इंसान का सिकार करके माश्टर को दिखाना होगा, इधर मारुत अपने दोस्तों के साथ उसी जंगल में आ चुका था, तब ही उनकी गाड़ी के सामने से आ जाती है, तो वह कार रोक देते हैं, और बाहर जाकर चिक करते हैं, तो वहां कोई नहीं होता, कार के इंजन को पानी की जरूरत होती है, तो मारुत पानी लेने चला जाता है, जीट के पास जाकर वो वहां का नजारा देखकर खुस होता है, तब ही दाव वहां कर उसे से धक्का देकर पानी में गिरा देती है फिर उसे पानी के अंदर जाकर बाहर निकालती है तो मारुत कहता है कि क्या तुम वही हो दाव कहती है कि क्या तुम मुझे बात कर रहे हो मारुत कहता है कि तुम वह नहीं हो सकती और वहां से जाने लगता है दाव उसे रोपती है पर कि यूमन जगे से जादा डैंजरस होते हैं मारूत हर्सकर कहता है कि ऐसे बाते करने से मैं तुम्हें बड़ी नहीं समझूंगा तुम्हारे यह च्टंटी यह से जाता नहीं है यह जो बड़ी बड़ी बाते तुम बोल रही हो किसी मंदिन में सुनकर आई होगी दाओ कहती है कि मैं सच बोल रही हूँ मैंने लोगों को मरते हुए देखा है मारूत कहता है कि तुम घर जाओ तुम्हारे पैरेंस तुम्हारा इंतजार कर रहे होंगे इतना कहकर वो चला जाता है तब ही से उसके पास आकर कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए सिकार अरेंज किया था तु इधर मारुत पानी लेकर जा रहा था, तब ही पीछे से दाव आकर मैडिक से एक टाइकर क्लियेट कर देती है, मारुत टाइकर को देखकर डर जाता है, वो पीछे दाव को देखता है, दाव उसे हिट करने वाली थी, पर मारुत उसे लेकर वहाँ से भाग जाता है, भागते भागते वो दोनों एक पेड़ के पीछे छुप जाते हैं मारुत इस सिच्वेशन पर हस देता है दाओ भी हस कर कहती है कि ऐसी सिच्वेशन में मैं भी कुछ नहीं कर सकती मारुत उससे कहता है कि मैं तुम्हें प्रोटिक्ट करूंगा दाओ उसे इस बात पर हैरानी से देखने लगती है मारुत उसे इसकी वज़े पूछता है दाओ कहती है कि जिसे तुम नहीं जानते उसकी इतनी हेल्प क्यों कर रहे हो मारुत कहता है कि इसे इंसानियत कहते हैं इस पर दाओ सोचती है कि अगर मैंने इसे नहीं मारा तो मास्टर मुझे मार देगा वहां से जाने लगते हैं तो दाओ मैजिक से टाइकर को फिर से बुला लेती है जिसे देखकर मारुत दाओ को साइड में पुस करता है तभी दाओ उसे बिहोस कर देती है और मैजिक को खत्म करके उसे सौरी बोलती है और कहती मनत को से दिखती है और पपॉल के देखने पर गायब हो जाती है मनत कहता है कि उनके फॉन में नेटवर्क भी नहीं था से मनत पर अटेक करने वाली होती है पर किसी की आवाश निक्ला जाती है यह इसे खने को देखता है तो से वहां से चली जाती पॉल और मन्यतिन के पास जाते हैं पर वो ड्रंक था और वहां से चला जाता है इस पर वो दोनों भी मारुत को ढूड़ने निकल पड़ते हैं इसी के साथ यह पार्ट होता है तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में कि क्या हुआ तो बने रहें मेरे साथ और आपने अफीट्र चैनल को सबस्क्राइब कर लिज्य का ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस की इंसटैर नोटिक्येशन मिलती रहे तो मिलते हैं निक्स वीडियों के साथ तक तक के लिए ठेक क्यार रहें गुड़-बाई कि अओलब चार रचे दो कि अधर कि अए गया है कि अवार है कि अपल चार शाट पहा है कि अबता है